वो शख्स जो 438 दिन से ज़्यादा समंदर की दुनिया में फंसा रहा और ज़िंदा वापस लौट आया। कहानी, कविताओं और फ़िल्मों में हमने कई बार नाविकों के साथ होने वाली समुद्री दुर्घटनाओं के बारे में पढ़ा और देखा है। समंदर में बहते हुए ऐसे लोग कई बार अनजाने टापुओं या देश पहुँच जाते हैं। आपने फ़िल्मों में तो ऐसे लोगों को सर्वाइव करते देखा होगा, पर असल ज़िंदगी में बहुत कम ही लोग ऐसे हालातों में मौत को हरा पाते हैं। मिलिए Jose Salvador Alvarenga से, वो शख्स जो 438 दिनों तक समंदर में खोया रहा पर ज़िंदगी की जंग नहीं हारी। तो चलिए जानते हैं कौन है Jose Salvador Alvarenga. पेशे से मछुआरे जोश और समंदर से जद्दोजहद की कहानी शुरू हुई 17 नवंबर 2012 से। जोश मैक्सिको स्थित अपने गाँव से गहरे समंदर में मछली पकड़ने के लिए निकले। जोश और उनके साथी कॉर्डोबा का काम सिर्फ़ 30 घंटों का था, पर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। तूफ़ान से सामना जोश और कॉर्डोबा को तट से निकलने के कुछ देर बाद हुई थी और वे भयंकर तूफ़ान में फंस गए। उनकी नाव का मोटर, रेडियो सब खराब हो गया। अपनी जान बचाने के लिए उन्हें लगभग 500 किलोग्राम मछली वापस समंदर में डालनी पड़ी। उनके पास नाव चलाने के लिए पतवार नहीं था, न ही कोई टॉर्च और न ही खाने पीने की चीज़ें। तट से संपर्क करने के लिए उनके पास कोई उपकरण भी नहीं था। वे दोनों समंदर में बहते चले गए। दूर दूर तक ज़मीन का कोई नामो निशान नहीं था। जोस ने अगले कुछ हफ़्ते अपने हाथों से मछलियाँ, जेलीफिश, टर्टल, समुद्री पक्षी पकड़ा और पेट भरा। उनके पास पीने का पानी खत्म हो गया था और उन्हें मजबूरी में टर्टल का खून और पेशाब पीना पड़ा। जोश और कोर्डोबा समंदर में तैरकर आने वाली प्लास्टिक और खाने की चीज़ों को भी बचाकर रख लेते। कोर्डोबा की मौत लगभग चार महीने ऐसे ही जीने के बाद हो गई। कोर्डोबा कच्चा खाना खाने से तंग आ गए थे। उसने खाना पीना छोड़ दिया और उसकी मौत भूख से हो गई। जोस ने भी आत्महत्या करने की सोची क्योंकि कोर्डोबा की मौत के बाद वे अकेले बचे और वो धीरे धीरे अपना आपा खोने लगे। कोर्डोबा के मरने के बाद जोश छह दिनों तक उसके मृत शरीर से बात करते रहे। जोश को ये एहसास हुआ कि उन्हें हकीकत से रूबरू होना पड़ेगा और उसने कोर्डोबा के शरीर को नाव से फेंक दिया। कोर्डोबा ने जोश से उसके मृत शरीर को न खाने के लिए कहा था। फेजेस ऑफ़ द मून गिनकर जोश ने वक्त का हिसाब रखा। प्रार्थना करके, गाने गाकर और नाव के आइस बॉक्स पर बैठकर वो अपने दिन गुजार रहे थे। जोज ने कई जहाज़ और ओशियन लाइनर्स देखे, लेकिन किसी ने उसे नहीं देखा। अपने सिर के ऊपर से गुजर रहे हवाई जहाज़ों को सिग्नल देने के लिए जोश के पास कुछ भी नहीं था। 438 दिनों बाद दिखी ज़मीन। 30 जनवरी 2014 को लगभग 438 दिनों बाद जोश ने कुछ दूरी पर पहाड़ देखे। वो मार्शल आइलैंड्स का कोना था। उसने नाव से छलांग लगाई और तैरकर तट पर पहुँचा। जैसे ही उसके पाँव ने धरती को छुआ, जोश बेहोश हो गया।
Padre Señor bendito, digo yo. Tenía, volcó la lancha.
जब उसे होश आया तो उसने पास के बीच हाउस के मालिकों को आसपास पाया।
Al segundo tumbo me tiré.
मालिकों ने संबंधित अधिकारियों को इत्तला कर दी थी।
Ya, la lancha barangán, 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 barangán.
सूजे टखनों और लो ब्लड प्रेशर के अलावा जोश स्वस्थ थे।
Yo andaba nadando. Yo me alejaba de la lancha porque no me volteara.
जोज अब मछली नहीं पकड़ते, समुंदर के पास जाने में भी उन्हें डर लगता है और वे धीरे धीरे 438 दिनों की जद्दोजहद को भुलाकर आम ज़िंदगी जीने की कोशिश कर रहे हैं।
A la que la Llegando a tierra, ya no pude caminar.
दोस्तों, इस वीडियो से जुड़ी और भी बातें जो आप जानते हैं वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो हमें मोटिवेट करने के लिए इसे Like और कमेंट करें। हमारे Facebook पेज oyspa को भी Like करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।